सब्सक्राइब करें सिंप्लिफाइड सिविल और जियो टेकनिकल इंजिनिरिंग चैनल को और बेल आकोन पर फ्लिक करें मेरे नेक्स्ट वीडियो दियरेक्ली देखने के लिए अ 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 ठो आप अ अ अ आ स्वेर्ट अ में या इसंप्लिफाD आंड बेलीट अ इसब्सक्राइब के लिए इसप्लर इसब्सक्राइब जिसमें हम सिंप्ली ओन का यूज़ करेंगे और इससे हमको वाटर कंटेंट पता चलेगा वाटर कंटेंट निकालना इसलिए जरूरी ही कि इस वाटर कंटेंट के ओपर डिपेंड करता है तो इसलिए सबसे पहले बेसिक चीट जो आती है वह है Determination of water content Now we will see the definition of water content So it is the ratio of weight of water to the weight of soil You can see weight of water to the weight of soil अभी हम देखने वाले हैं इसमें apparatus जो के हमको इस प्रैक्टिकल के लिए लगने वाले है पहला है इसमें oven उसके बार है continuous और तीसरा है weighing balance ओवन को हम रखने वाले है 110 degree centigrade पे उसके बाद है continuous हमको 3 continuous देने जिसका हम बार में average देने वाले है और लास्ट में है weighing balance को weight लेने के काम में आपने आपने अब हम देखने वाले इसका observation observation तीन points है first point है mass of container with lead तो यहां पर हम देने वाले है empty container और जिसका हम weight दिकाटने आने है with its lead मतलब इसके cover के start अब हम देखने आड़े point number 2 जिसमे mass of container with lead and weight soil इसका notation है W2 इसमें ग्राउट से जो स्वाइल है उसमें पानी का content present रहेगा इसलिए हम नहीं आपर बोला है weight soil and last point है mass of container with lead and dry soil इसमें हम इस container हो जिसका नाम है W3 इस container हम ओवन के अंदर 24 hours के लिए रखेंगे और उसका temperature रहेगा 110 degree centigrade and उसके बार oven में से इसने निकाल कर इसका weight चेक करेगी अब oven में से container को निकालने के बार अगला step है हमको यहांब डिफरेंस लेना है initial weight which is W2 minus final weight which is W3 और आपर आप तेक सकते है W2 minus W3 इस table से हमें पता चलेगा कि टेस्टिंग के लिए soil की कितनी quantity लेनी होगी जैसे के example 2 mm sieve size से 90% soil अगर pass हो जाती है तो टेस्टिंग के लिए हम लेंगे 50 gram of soil अब हम देखने वाड़ें प्रोसीजर how to determine the water content by using old rank method अब पहली statement लेंगे लाए इस empty container का weight इसके cover के साथ तो अब इस reading को हम observation table में note करेंगे which is 47.64 तो आब हम यहां पे note करने देख observation अब यहां पर second stage में हम लेने वाले है इस container का weight जो रहेगा हमारा notation अब अब लेना है अब लेना है इस container का weight और इसको record करेंगे हम observation table में इस container का इस container का weight हमें मिला है 123.82 ग्राम तो यह था हमारा second reading 123.82 ग्राम which is W2 अब हम लेने वाले है reading W3 और इस W3 reading के ले इस container को stoil के साथ हम place करेंगे oven के अंदर for 24 hours अब यहां पर आप देख सकते हैं इसका temperature हम set करने वाले 110 degree centigrade के उपर after 24 hours हम इस container को बहार निकाने वाले हैं और उसका जो weight रहेगा वो रहेगा W3 और उसका observation table में उसका weight record करेंगे करेंगे अब इस sample को हमने ओन से निकाला है 24 hours के बाद और अब इसका हम weight निकाने वाले हैं और वो रहेगा W3 और इसका weight हम लेके observation table में record करेंगे तो यह था हमारा W3 का reading 112.75 अब हम देखिने हमने script calculations जहां पर हमने WW5 दिया है और यहां पर आप देख सकते हैं हमारा स्टोई का water content जो मिला है वह है 17% तो यह था आप तक का process जिसमें हमने determine किया है water content by using the own drying method hope अगर वीडियो आपको पसंद आये तो subscribe के button पर click करना ना पुले and thanks for watching my video कर दो अभाल अभाल कर दो बास को अभाल कर दो झाल झाल झाल